हेलो दोस्तों, lovely inu की रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं प्राइस इसका वन फाइव की सीरीज में कोई खास इंपैक्ट नहीं नजर आ रहा है। फिलहाल क्रिप्टो एक्सपो का जो एक दिन, जो पहला दिन है वो खत्म हो चुका है लगभग। हालांकि अभी भी चल रहा है क्योंकि वहाँ पर दुबई एक्सपो में यूटीसी टाइम के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो अभी भी एक दो घंटे बाकी हैं छः बजे में उनके हिसाब से, तो एक दो घंटे और भी चलने वाला है। लेकिन वहाँ से अभी कुछ न्यूज़ निकल कर आ रही है, जैसे कि आप देख सकते हो कि इनका जो दो इंटरव्यू है उनके रिगार्डिंग उन्होंने अपने ट्विटर ऑफिशियल हैंडल से ये रिलीज़ कर दिया है पिछले एक घंटे के अंदर कि दो इंटरव्यू जो इनके हुए हैं। हालांकि इंटरव्यू कुछ कुछ ज़्यादा हुए होंगे, जैसे कि सैतामा की अगर बात करें तो तीन से चार इंटरव्यूज़ के अलग अलग इंटरव्यूज़ के फुटेज वहाँ से देखने को मिल रहे हैं। और सैतामा से कंपेयर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि भैया टाइटेनियम स्पॉन्सर की अगर बात करें तो टाइटेनियम स्पॉन्सर की लिस्ट में जो कि सबसे बड़े स्पॉन्सर है वहाँ पर, तो उसकी लिस्ट में सैतामा भी शामिल है और साथ ही साथ अपना lovely inu भी शामिल है। तो इसका इम्पैक्ट भी रहेगा डेफिनेटली। जैसा कि एक्सटी एक्सचेंज की अगर बात करें तो इन्होंने दोस्तों कुछ पार्टनरशिप अनाउंस करने का बात की है आज के इंटरव्यू में, तो कल शायद वो रिलीज़ होगी। तो इस तरह की चीज़ें हो रही है, तो lovely inu में भी डेफिनेटली ये हो सकता है। आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, अर्ली डिसीजन नहीं बनाना है और अर्ली जज भी नहीं करना है, क्योंकि लास्ट टाइम भी यही था जब दुबई एक्सपो इवेंट हुआ था तो किसु इनू और जैसे कि Shiba Inu, ये दो तीन ऐसे प्रोजेक्ट थे, एक एक्सचेंज था बाईबिट, तो उनने उन्होंने दोस्तों कुछ दो तीन दिन बाद अनाउंसमेंट रिलीज़ की थी और जब इवेंट एक्चुअली चल रहा था उस टाइम पर उनमें उनके प्राइस में ड्रॉप आया था, जैसे कि किसी नु काफ़ी ड्रॉप गया था। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये ऑन the spot news आ जाए, और जैसे भी कोई न्यूज़ आती है तो तुरंत मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में बता ही दूंगा, चाहे वो आज अर्ली अर्ली आए, थोड़ा लेट आए या फिर नौ दस बजे के आसपास अगर आती है तो डेफिनेटली अगली वीडियो में अनाउंसमेंट के साथ डेफिनेटली हम मिलने वाले हैं lovely inu के रिगार्डिंग, तो वो तो आप बेफिक्र रहिए। फिलहाल lovely inu आर्मी को जो चाहिए वो है कि अगर आप देखोगे शेड्यूल्ड जो हुआ पड़ा है पाँच अक्टूबर और छः अक्टूबर के दिन, तो आज ये दिन चल रहा है। अब Titanium Exclusive एक्सचेंज से हमें ज़्यादा मतलब है डेफिनेटली, क्योंकि यही चीज़ देखने को मिल रही है। लोगों को चाहिए कि यार कोई एक्सचेंज अनाउंस करे ये, तभी तो इसमें पंप आएगा, क्योंकि इसी चीज़ का वेट हो रहा है काफ़ी टाइम से। और साथ ही साथ बायबैक बर्निंग से रिलेटेड भी कुछ ना कुछ तो आना चाहिए। फिलहाल दोस्तों एक ट्रेंड और भी है, जैसे कि आप देख सकते हो ट्विटर पर कुछ ट्वीट्स आपको अगर आप देखोगे हैशटैग lovely inu, तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि प्रोडक्ट से रिलेटेड भी काफ़ी लोग इसको इन्हेंस कर रहे हैं। जैसा कि सार्थक अग्रवाल अगर आपने सुना होगा, मतलब है एक मतलब अपना lovely inu आर्मी का ही बंदा है, तो उन्होंने पहले भी lovely inu एनिवर्सरी पर भी एक वीडियो फुटेज डाला था और अभी वो लाइव वहाँ पर है क्रिप्टो एक्सपो दुबई पर, तो उन्होंने भी ऐसा कोई ट्वीट किया नहीं है कि कोई अनाउंसमेंट आ चुकी है, यानी कि अनाउंसमेंट अभी हुई नहीं है कि lovely inu की कोई एक्सचेंज लिस्टिंग होने वाली है या फिर कुछ। लेकिन एक दो दिन का डिले हो सकता है डेफिनेटली, क्योंकि lovely inu में ये काफ़ी आम बात है, कॉमन बात है, तो आपको पेशेंस नहीं खोना है, कोई अर्ली डिसीजन नहीं बनाना है। मैं इसी वजह से ये वीडियो बना रहा हूँ। बाकी लाइव अपडेट आपको मैं डेफिनेटली दे दूंगा। एक इंटरेस्टिंग अपडेट मुझे लगी जो कि बिटकॉइन एलएफजी की तरफ से है। हालांकि बिटकॉइन एलएफजी ने एनिवर्सरी के टाइम पे lovely inu को प्रमोट किया था फॉर श्योर डेफिनेटली, जैसा कि बीएससी डेली ने किया था, नेक्स्ट हंड्रेड एक्स जेम ने किया था। लेकिन यहाँ पर दोस्तों इन्होंने बताया है lovely inu finance, कीबा और ये कुछ बेबीडोज रिच क्वेक, ये पांच कॉइन्स के इन्होंने नाम बताए हैं टोकन के, जो बिटकॉइन एलएफजी डॉट कॉम पर ट्रेंड कर रहे हैं फिलहाल, तो ये काफ़ी बड़ी बात है with two million plus views, तो ये बहुत बड़ी बात है। और इसका reason of course crypto expo event रहेगा जहाँ पर ये गोल्ड सॉरी टाइटेनियम स्पॉन्सर है। तो अगर कोई भी अपडेट वहाँ से बड़ी रिलीज़ हो जाती है प्रोडक्ट से रिलेटेड तो काफ़ी स्पाइक इसकी प्राइस में आ सकता है। बाकी अगर कम्युनिटी की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा हल्ला है अभी कहीं ना कहीं lovely inu में देखा जाए तो, क्योंकि हर कोई जैसा कि lovely inu सपोर्टर हो गया या फिर जो भी इसकी आर्मी है हम आप लोग, तो काफ़ी अच्छा खासा अभी इसको सपोर्ट दिखा रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा ट्विटर पर इंगेजमेंट हो रहा है lovely inu का, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। बाकी एक चीज़ काफ़ी लोगों को ये भी कंफ्यूजिंग है कि यार टाइटेनियम स्पॉन्सर का क्या ऐसा इंपैक्ट रह सकता है। तो आप देख सकते हो कि अगर आप देखोगे जैसा कि डायमंड स्पॉन्सर ये सारा कुछ है, तो सबसे ऊपर वाला जो है वो टाइटेनियम स्पॉन्सर, यानी कि पैसा काफ़ी खर्च किया है। तो lovely inu देखिए आप, इतना माइंड है अपने डेवलपर में या टीम देखो तो उतने गेम खेलती है वो, तो ऑब्वियसली वो पैसा ऐसे ही खर्च नहीं कर रहे होंगे। डेफिनेटली यहाँ पर कुछ पार्टनरशिप का अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि कुछ पार्टनरशिप हो सकती है lovely inu के अंदर या फिर कोई बड़े इन्वेस्टर के साथ टाइप्ड हो, तो ये चीज़ें किसी भी इकोसिस्टम के लिए काफ़ी गजब की हो सकती है। बाकी फ़िलहाल तो कहना पड़ेगा कि कोई अपडेट अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है। कुछ लोग मुझे डायरेक्ट मैसेज कर रहे थे कि सर बायबैक से रिलेटेड कोई न्यूज़ आई है क्या ऐसा वैसा, तो अभी तक नहीं आई है। जैसे आएगी ऑन the spot आपको पता चली जाएगी डेफिनेटली। बस उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। बाकी प्राइस में स्पाइक अगर आपको देखने को मिलेगा तब भी आप थोड़ा सा अंदाज़ा लगा लेना, समझ जाना कि कोई न्यूज़ रिलीज ऑलरेडी हो चुकी है। अगर सपोज जैसा कि ये छः परसेंट दिखा रहा है, लेकिन अगर ये सीधा तीस चालीस परसेंट का पंप हो जाए कल तक या सुबह तक, तो आप समझ जाना कि कोई अनाउंसमेंट तो वहाँ से आ गई है ऑलरेडी, और वो आपको पता चल जाएगी सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना है। बाकी यार lovely inu को सपोर्ट करो फिलहाल दो तीन दिन तो कम से कम, क्योंकि अगर आप इसकी आर्मी हो तो सपोर्ट करना तो बनता है और सब्सक्राइब करना भी बनता है। तो फिलहाल के लिए ये था, बाय बाय, thank you. मिलते हैं किसी अनदर वीडियो में किसी बड़ी अनाउंसमेंट के साथ में, तो तब तक के लिए यही था, बाय बाय, thank you.